सब्स्ट्राइब करिए हमारे एजुकेसना चैनल को और नए वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाईए आज के वीडियो में हम मसीन साइन्स विशाय के एक महत्वपूर टॉपिक इससे जुड़े हुए जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है उसके बारे में जानेंगे महत्वपूर जो हमारा टॉपिक है मशीन और जैसा की हर वीडियो हमारा कच्छाओं के साथ ही साथ विभिन कॉम्पेटिटिव एक्जाम के लिए महत्वपूर है इसके इस टॉपिक से जुड़े हुए जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है जो की जीके और समाने ग विभिनिप्रकार की मसीनों से गिरे हुए हैं साथ ही साथ अपने दैनिक दिवन में विभिनिप्रकार के मसीनों का प्रयोग लगभग हर दिन करते हैं चाहे हुआ सरल मसीन हो चाहे जटिल मसीन हो तो मसीनों की सहायता से कोई कार्य क्या होता है आसानी से दिया जा सकता है मस किने स्वर्मेव कार्य नहीं करती है मसीन अपने आप कार्य नहीं करती है इससे कार्य लेने के लिए क्या देना पड़ता है उसको उर्जा दिया जाना अवश्यक होता है वह उर्जा किसी भी रूप में हो सकता है उर्जा से संबंदित एक वीडियो हमने पूरु में बनाया था उसे आप description box में देख सकते हैं जाकर और कुछ कारिय ऐसे होते हैं जिसे बल लगा कर आसानी से किया जा सकता है वे कौन कौन से कारिय है जैसे की सीतल पे की बोतल का ढक्कन खोलना कोई भी हम साप्ट ड्रिंक पीते हैं कोको कुला थमसात माजा जो भी तो उसकी बोतल को ढक्कन को खोलना तेल से भरे ड्रम को ट्रक पर चड़ाना या ट्रक के पहियों को बदलना इन सबी कारियों को क्या है बल लगाकर असानी से किया जा सकता है अब जानते हैं मसीनों का उपयोग निम लिखित उद्देशों को पूरा करने के लिए किया जाता है मतलब मसीनों को उपयोग क्यों करते हैं तो क्यों करते हैं उसको जानते हैं दल को सुईधा जनक बिंदू पर लगाने के लिए, दल की दिसा को इच्छा नुसार परिवर्तित करने के लिए, भारी बोज को कंबल लगाकर उठाने के लिए और गती को पढ़ाने के लिए, इन सभी उद्देश्यों को पूरा करने के लिए मसीन का उप्योग किया जाता है अब जानते हैं हम मसीनों के प्रकार, तो जैसा हम जान रहे हैं मसीनों के मुख्य रूप से दो प्रकार है, पहला है सरल मसीन और दूसरा है जटिल मसीन पहले जानते हैं सरल मसीन के बारे में, हम अपने दैनिक जीवन में विबिन प्रकार की मसीनों का क्या करते हैं, उप्योग करते हैं, जिसमें चाकू, पेच, चिम्टी, घिरनी, आधी प्रमूख है यह सभी क्या होते हैं? सरल मसीन के उधारण है. यहां चित्र में भी आप देख पा रहे हैं जो सरल मसीन के कुछ उधारण जो हम दैनिक जीवन में उप्योग करते हैं. अब सरल मशीन क्या होते हैं सरल मशीन वे युक्तियां है जो बल के प्रभाव को क्या करती है बढ़ा सकती है या बल की दिशा को क्या करती है परिवर्तित कर सकती है या दोनों कार्य कर सकती है बल के प्रभाव को भी बढ़ा सकती है और बल की दिशा को भी परिवर्तित कर सकत यह सरल मशीन होते हैं अब जानते हैं सरल मशीन के मुख्य जो प्रकार है वे छा प्रकार के हैं इनके बारे में विस्तार से आगे जानेंगे उत्तोलाक पहला दूसरा आनत्तल तीसरा फन्नी चौथा पेच या इसक्रूब पांचवा घिरनी और छटवा है पहिया की धुरी न पहले जानते हैं उत्तोलक या लिवर जैसा चित्र में आप देख पा रहे हैं जमीन से किसी भार को उठाने या हटाने के लिए निम्नांकित विदियो से आप किसे उप्यूक्त समस्ते हैं चित्र नुसार बाक्स को उठा कर पलटने के लिए तीन बेक्तियों को अवशक्ता होती है उठा कर ले जाने के लिए तीन बेक्ति लगेंगे जैसा चित्र में आप देख पा रहे हैं जबकि छड अत्वा सब्बल द्वारा एक टेक का उपयोग करके केवल एक बेक्ती ही उस बाक्स को उठाकर पलट सकता है यहाँ पर मजबूत छड या सब्बल क्या है एक उत्तोलाख है जैसे चित्र में आप देख पा रहे हैं इस तरीके से यहाँ पर यह जो चड है या सब्बल है वा एक उत्तोलाख है इस प्रकार यदि किसी डिप्बे का ढखकन करस जाए तो आप उसे किस प्रकार खोलेंगे देनिक जीवन में आपने देखा होगा कि डिब्बे क्या होते हैं कई बार उसके डखकन कर जाते हैं तो चम्मच जो होता है वा उत्तोलक के रूप में कारे करता है और फिर उस डिब्बे के डखकन को हम आसानी से खोल लेते हैं जैसा चित्र में एक चम्मच के द्वारा डक्कन खोलना दर्साया गया है, यहां भी क्या है? चम्मच एक उत्तोलाक है. तो उत्तोलाक क्या होता है? जैसा उपर हमने जा रहा उत्तोलाक एक सिधी या टेड़ी छड़ होती है, जिसे किसी सुईधा जनक बिंदु पर टिका कर उसके इर्दगिर्द, उसके इर्दगिर्द क्या किया जाता है? स्वतंत्रता पुर्वक घूमाया जा सकता है. इस उत्तोलाक पर जो बल लगाया जाता है उसे आयाश कहते हैं. अब जानते हैं, चित्र नीचे जो दिया गया है उसमें आलंब को, एप से, भार को, एल से और आयास को, ई से प्रदर्शित किया जाता है. अब जानते हैं उत्तोलाक के प्रकार. पहला है प्रतम स्रेडी का उत्तोलाक. इस स्रेडी के उत्तोलाक में आलंब भार और आयास के मद्ध में होता है. इसके उधारण है जैसे कैंची, पेंचीज, सीशा, जुला. प्रतम स्रेडी के उत्तोलाक के उत्तोलाक है. द्रतम स्रेडी के उत्तोलाक में जो भार होता है वह आलंब और आयास के मद्ध होता है. तो पीच में होता है जैसे उत्तोलाक है इसके ठेला, सरवता, ठंडे पे की बोतल खोलने वाला उपकरण. ये द्रतम स्रेडी के उत्तो इस रेड़ी के उत्तुलक में जो आयास होता है वा आलंब और भार के मद्त्य होता है जैसे उदारण है चिम्ता, बंसी और फाओडा कि ये चित्र में आप देख पा रहे है उत्तुलक के जो तुलक है ये परतम श्रेड के उत्तुलक है जिसमें आलम जो है आयाश और प्रतिरोत के बीच में है और यह 32 रड़ी का उतलग उसी तरीके से यह 33 रड़ी के उतलग को चित्र में दिखाया गया है अब जानते हैं आनत तल आपने कई बार देखा होगा कि श्कुटर या किसी गड़ी को उचाई पर चड़ाने के लिए एक धलान बना दिया जाता है हमने अपने दैनिक जीवन में यह कारी किया होगा को वी गाड़ी को जब किसी उप्री स्थान पर चड़ाना पड़ता है तो एक धलान बना दिया जाता है ट्रक या Bell गाड़ी पर तेल से भरा ट्रम चड़ाने के लिए पट्योग किया जाता है इस प्रकार उप्योग किये गए जो पटिया होता है उसी को क्या कहा जा सकता है आनत्तल कहते हैं आनत्तल एक चिकना, द्रिंड और चप्टा सम्तल होता है जो 36 के साथ कुछ कोड बनाता हुआ जुका रहता है जैसे चित्र में आप देख पा रहे हैं सीधे चड़ाना इस तरीके से बिने आनत्तल के और यहां पे आनत्तल का उप्योग यहां पटिये का उप्योग किया जा रहा है उसी तरीके से पहाड की घुमाओदार सड़क एक तरीके से आनत तल का सीधे चड़ना क्या होता है पहाड पे कटिन होता है इसलिए घुमाओदार एक आनत तल बनाकर पहाड की चोटी तक पहुचा जा सकता है साथी साथ आप अस्पतालों में देखे होंगे कि मरीजों को उपर ले जाने के लिए क्या किया जाता है आनत्तल बनाया जाता है शुडियों के बजाए आनत्तल से ले जाना असान होता है अब जानते हैं फन्नी या वेज यह लकडी या धातू का क्या होता है टुकड़ा होता है जिसका एक सीरा चौड़ा और दूसरा सीरा क्या होता है नुकिला या धावदार होता है इसका प्रयोग काटने फारने या दो चिपकी हुई वस्तूओं को अलग करने हेतू किया जाता है पुदाहरण है जैसे चाकू, कुलाडी, छेनी, सुई आदी इसके फन्नी या वेज के पुदाहरण है यह देख पा रहे हैं इसका एक सिरा नुकिला होता है और दूसरा इधार का भाग जो होता है वह मोटा होता है वास्ता में जो फण्नी अवेज होता है वह दो आनत तलो का योग है फण्नी जितने धारदार होती है काटना या फारना क्या हो जाता है उतना ही आसान होता है हम ने अपने दैनिक जीवन में इन सभी का उपयोग किया ही है आप जानते हैं पेच या इसकुरू ये भी अपने दैनिक जीवान उप्योग किया है, आपने नडबोल्ट का उप्योग किया होगा. इसी प्रकार आपने 좁ने का रिफिल बदलते समय भी पेँड को खोलने या बंद करने के लिए पेच का उप्योग किया होगा. तो ये पेच या इस्क्रू होते है जो सरल मशीन है एक प्रकार का अगला है घिरनी आपने कुए से पानी निकालते समय घिरनी का उप्योग किया होगा या जो निकालते हैं उन्हें देखा होगा या एक क्या है सरल मशीन है या वृत्ताकार लोहे ये लकड़ी की चक्ती या पहिया जिसकी परिधी में यहाँ पे बीच में रस्त चढ़ाने हेतु खांचा बना होता है और इस रस्ती के द्वारा ही क्या किया जाता है नीचे की बाल्टी याज कोई भी वस्तुकों जैसे चित्र में दिखाया रहा है गिर्नी के द्वारा थीचा जाता है नीचे से उपर की ओर अगला है पहिया और धूरी पहिया और धूरी दो विभिन ब्यास के बेलन होते हैं जो एक उभाइनिष्ट अक्ष पर साथ साथ घुमते हैं पेचकस, मोटर कार का इस्टेरिंग विल, सैकल का पैडल, आदी, पहिया और धूरी का क्या है उदारड है जैसे चित्र में देख पा रहे हैं पहिया और धूरी के उदारड तो आज के वीडियो में हमने मुख्य रूप से मशीनों के बारे में जाना और मशीनों के विभिन प जिसमें सरल मशीन के बारे में मुख्य रूप से जाना और जटिल मशीन तो आप सभी जानी रहे हैं मोटर साइकल और विभिन प्रकार के जो बड़े-बड़े मशीन होते हैं वे जटिल मशीन के अंतरगत आते हैं तो ऐसे ही और एजुकेशनल वीडियो के लिए आप सभी ह सब्सक्राइब करें आप सभी का बहुत बहुत दन्यवाद